आज अगर कोई भी आदमी टेस्ट कराता है तो ज्यादातर आप ये देखें कि हर दूसरे आदमी को vitamin D की कमी निकल आती है और इसके लिए लोग महंगे महंगे इलाज कराते हैं और यहां तक कि कई टेस्ट इतने महंगे हैं जो आदमी को पॉसिबल तक नहीं है करवाने। और vitamin D जैसी चीज जो भगवान हमें मुफ्त में दे रहा है सूर्य भगवान के द्वारा, वो हमारे अंदर कम पड़ गया। इसका मतलब क्या हुआ कि हम सूर्य की रोशनी में नहीं रहते, जबकि आप सब जानते हैं कि एक दिन में कम से कम आधा घंटा शरीर को धूप लगनी चाहिए, लेकिन क्या हम लगवाते हैं? सारा दिन इन चार दीवारियों में बंद रहते हैं, जिस वजह से हमारे शरीर में vitamin D जैसी चीज की भी डेफिशिएंसी हो गई और अब हमारी हड्डियां कमजोर हो रही हैं, शरीर में अलग-अलग तरह के उसके रिफ्लेक्शन नजर आ रहे हैं कि हमारे अंदर vitamin D कम हो गया है। अब अगर इसे पूरा करना है और अगर आपको डॉक्टर ने बता दिया कि आपके अंदर vitamin D की कमी आ गई है, तो मैं आपको एक ऐसा घरेलू उपाय बताता हूं जो आप घर पर ही कर लेंगे और घर पर ही आपकी vitamin D की कमी पूरी हो जाएगी। आपने बाजार से एक एक लीटर की सात बोतलें खाली खरीद कर लानी है, कांच की, प्लास्टिक की बोतल नहीं होनी चाहिए, कांच की ही बोतल होनी चाहिए, ये ध्यान रखना। उनको अच्छे से धो के वॉश करके उनमें सातों बोतलों में जो आप घर पे पानी पीते हैं वो पानी भर दें, सातों बोतलों में, मतलब सात लीटर पानी हो गया। और हर बोतल के ऊपर आप एक काले रंग का मार्कर लेके हर बोतल के ऊपर एक नंबर डाल दें। बोतल पहली पे लिख दें एक, दूसरी पे दो, तीसरी पे तीन, चार, पांच, छह, सात, हर बोतल के ऊपर मार्कर से नंबर डाल दें। पहला one two three four five six seven, seven आपने नंबर डाल लिए। अब आपके घर की छत पे, या कहीं अगर आपके घर में छत ना हो तो बालकनी में जहां आपको लगता है कि धूप सबसे ज्यादा आती है उस जगह पर ये बोतलें रखनी है, क्योंकि हमें सूर्य तापी जल बनाना है। इसको बोलते हैं सूर्य तापी जल। ये क्योंकि सूर्य की किरणें उस पानी के अंदर प्रवेश कर जाएं, तो हम एक लकड़ी का फट्टा बिछाएंगे ताकि जो सूर्य का पानी के अंदर असर आएगा वो जमीन में अर्थिंग के जरिए वो ऊर्जा निकल ना जाए। तो इसलिए नीचे एक लकड़ी का फट्टा बिछाएंगे। लकड़ी के फट्टे के ऊपर आप one two three four five six seven ऐसे बोतलें रख दें और उसे कम से कम सात दिन तक धूप लगवाएं। सात दिन तक वो धूप में पड़ी रहें। आप कहोगे सात दिन तक तो धूप सुबह आती है, दोपहर को ढल जाती है, शाम को चली जाती है, रात को रात्रि होती है, आप वहीं पड़े रहने दें। जब सूर्य निकलेगा तब उसके ऊपर रोशनी पड़ेगी, तब वो पानी सूर्य की किरणों को एब्जॉर्ब कर लेगा। सात दिन तक लगातार वो बोतलें वहीं पड़ी रहनी चाहिए, उनमें से बोतल कोई उठानी नहीं है। सात दिन बाद ये आपका चार्ज वाटर है जो कि सूर्य द्वारा चार्ज कर दिया गया है, जिसके अंदर vitamin D की प्रवेश हो चुका है, जो आपके vitamin d को बॉडी में बढ़ाने में मदद करेगा। बोतलें आपको वहीं रखनी है, वहां से हटानी नहीं है, सात दिन के बाद भी वहां से उठानी नहीं है, सिर्फ एक बोतल उठानी है। नंबर वन वाली बोतल उठाएं, पहली बोतल उठाएं और इसके पानी को दिन में चार बार आप ढाई सौ ढाई सौ मिलीलीटर, क्योंकि एक, एक लीटर की बोतल है तो चार गिलास आपके ढाई सौ एम एल के उसमें से निकल आएंगे। तो आप उस पानी को सुबह, दोपहर, शाम, रात चार गिलास पानी ऐसे पी लें। पहले दिन बोतल को जब खाली हो जाएगी शाम को, तो शाम को भरने के बाद फिर वहां जाकर आपको बोतल रख देनी है। दूसरे दिन आपको दूसरी वाली बोतल उठानी है, दो नंबर वाली। अब इसका पानी दिन भर पीना है और फिर शाम को भर के वहां पर रख देनी है। तीसरे दिन तीन नंबर वाली उठानी है और वहां रख देनी है। इसी क्रम से आप चलेंगे तो सात दिन का जो चार्जिंग है वो जो पहले नंबर वाली आपने पानी पिया था सात दिन तक, तब तक वो चार्ज हो चुका होगा। तो आपने इसकी साइकिल बनानी है कि एक नंबर वाली बोतल का अब नंबर सातवें या आठवें दिन उसका नंबर आएगा। जब सात बोतलें खत्म हो जाएगी तो आठवें दिन एक नंबर वाली का नंबर आएगा, नौवें दिन दो नंबर वाली का नंबर आएगा। आपको इस तरह से उसको साइकिल को घुमाना है। तो रोज आप सूर्य द्वारा चार्ज किया गया वाटर, वो पानी जो कि सूर्य के ताप से सूर्य तापी जल बन चुका है, जिसके अंदर vitamin d का प्रवेश हो चुका है, उस जल को आपको दिन में चार बार पीना है। रोज आप इसको पीते रहें, लगातार पीते रहें, इसका कोई साइड इफेक्ट नहीं, कोई नुकसान नहीं, कुछ नहीं। नदियों के अंदर भी सूर्य की रोशनी पड़ रही है, समंदर में सूर्य की रोशनी पड़ती है, सिर्फ सूर्य की रोशनी हमने पढ़ाई है, उसके अंदर डलवाई है और हमने उसको भी नीचे अर्थिंग होकर उसकी ऊर्जा को जमीन में पास नहीं होने दिया। हमने सूर्य की ऊर्जा को लकड़ी का फट्टा बिछाने की वजह से ऊपर ही पानी के अंदर रिस्टोर कर दिया है, उसके अंदर उस जल में सूर्य की ऊर्जा आ चुकी है। तो ये पानी अगर आप रोज पिएंगे तो आपकी vitamin d की डेफिशिएंसी जड़ से दूर हो जाएगी। आप इसे रोज करें, नित्य करें, जितने मर्जी दिन करें, इसका कोई नुकसान नहीं है, आपके शरीर को फायदा ही फायदा होगा। और vitamin d की सारी प्रॉब्लम, जितनी भी डेफिशिएंसी आ रही है, हड्डियां मजबूत नहीं है, कमजोरी है, काम करने को दिल नहीं करता, सुस्ती है, थकावट है, आंखों की रोशनी कम हो रही है, दिमाग सही से काम नहीं कर रहा, मेंटल Depression हो रहा है, वीकनेस आ रही है, थकावट हो रही है, या शरीर बेकार होता जा रहा है, शरीर निढाल होता जा रहा है, शरीर उतना शक्तिशाली नहीं है जितना पहले था, एनर्जी की कमी है, सब चीजें इसी जल से दूर हो जाएंगी। आपको फ्री का इलाज है और आप कहोगे कि जो दुनिया की दवाइयां काम नहीं कर सकती वो इस सूर्य तापी जल ने करके दिखा दिया।